नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Kalam study में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में चर्चा करने जा रहे हैं RAS Main का जो हाल ही में पेपर हुआ है, 25 जून को और 26 जून को पेपर हुआ है, उससे संबंधित जो प्रश्न पेपर में आए थे वो सभी प्रश्न हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों, RAS Main का जो 25 जून को जो सुबह पेपर हुआ था, मॉर्निंग में पेपर हुआ था, वो पेपर यदि आपने नहीं देखा तो उसका वीडियो अलग से बनाकर हमने हमारे चैनल पर अपलोड कर दिया है, तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहाँ पर जाकर 25 जून की फर्स्ट पारी का जो पेपर है वो आप देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, यदि आपने हमारे अन्य जो आरएस के बारे में वीडियो है वो नहीं देखे हैं तो उनका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वो देख सकते हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों हम चर्चा करेंगे RAS Main की जो सेकंड और थर्ड पारी, यानी 25 जून को जो इवनिंग में हुआ था, 26 जून को जो मॉर्निंग में पेपर हुआ था, उस पेपर में जितने प्रश्न आए थे वो बच्चों से पूछे हैं, बच्चों ने हमारे व्हाट्सअप किए हैं उसके द्वारा पूछे हैं या मेल, मेल किए हैं उनके द्वारा हमें प्राप्त हुए हैं। तो बच्चों की समर्थी के आधार पर जो प्रश्न है वो सभी प्रश्न हम आपके लिए लेकर आए हैं। इसके अलावा जो मुकेश ढाका जी सर हैं उनके जो प्रश्न है वो प्रश्न हम आपके लिए लेकर आए हैं। दोस्तों, राजस्थान जीके के जो प्रश्न आ रहे हैं पहले वो देख लेते हैं। तो राजस्थान जीके से संबंधित जितने प्रश्न आए थे वो प्रश्न देख लेते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन है कि राजस्थान में नदी प्रणाली पर निबंध है, ये 10 नंबर का प्रश्न आया था। ये जो नंबर है दोस्तों लगभग सही है, फिर भी इनमें कोई ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन जो प्रश्न है वो सभी पेपर में आए हुए प्रश्न है। दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल Kalam Study को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की सूचनाएं तुरंत वीडियो डालते ही आप तक पहुंच सके, या आरएस के जो आगे की पारी का पेपर है वो भी हम आप तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। यदि आपके पास किसी के पास है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमारा व्हाट्सअप नंबर और मेल आईडी दी है, उस पर हमें भेज सकते हैं। इस वीडियो का यदि कोई आंसर तैयार करके हमें भेजना चाहे तो वो भी आप हमें व्हाट्सएप पर या मेल आईडी पर भेज सकता है, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों, आप वीडियो देख लेते हैं कि राजस्थान में नदी प्रणाली पर निबंध है, यह 10 नंबर का आया था, राजस्थान जीके का क्वेश्चन आया था। इसके अलावा जो सेकंड प्रश्न है वह शेखावाटी क्षेत्र की भौतिक विशेषताओं को इंगित करो, ये 5 नंबर का आया था। नेक्स्ट है राजस्थान में सीमेंट उद्योग के क्षेत्रों को बताइए। तो राजस्थान में सीमेंट उद्योग के क्षेत्र हैं उनके बारे में वर्णन करना था, तो 5 नंबर का यह क्वेश्चन आया था। अगला क्वेश्चन है राजस्थान के 8 संरक्षित क्षेत्र के नाम बताइए। तो राजस्थान के जो 8 संरक्षित क्षेत्र हैं उनके नाम बताइए, 5 नंबर का क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट है राजस्थान में मक्का उत्पादन क्षेत्र के बारे में बताइए, यह भी 5 नंबर का क्वेश्चन आया था। तो हम राजस्थान जीके से संबंधित जो क्वेश्चन आ रहे हैं पहले वो डिस्कस कर रहे हैं, उसके बाद जो पॉलिटिकल साइंस है, नीति शास्त्र हैं उनके बारे में, विज्ञान के बारे में क्वेश्चन आए हैं वो भी हमें डिस्कस करेंगे। दोस्तों, राजस्थान सोनाड़ी पशुधन है, ये सोनाड़ी पशुधन है, तो सोनाड़ी पशुधन के बारे में 2 नंबर का क्वेश्चन आया था।
मालवी पशुधन क्षेत्र है उसका दो नंबर का क्वेश्चन आया था। राजस्थान में सौर ऊर्जा की संभावनाएं हैं उसका पाँच नंबर का क्वेश्चन आया था। इसके अलावा राजस्थान के स्वास्थ्य क्षेत्र में पहल में जो योजनाएं हैं, जो भी योजनाएं राजस्थान सरकार द्वारा चलाई जा रही हैं, उनका दस नंबर का पूरा वर्णन करने का क्वेश्चन आया था। तो अगला जो क्वेश्चन है वह है जल संरक्षण में पहल की जो योजनाएं हैं उनसे संबंधित योजनाओं के नाम बताने थे, तो उनका दो नंबर का क्वेश्चन आया था। जैसा कि दोस्तों आपने पेपर दिया है तो आपको पता ही होगा, यदि आपने नहीं दिया है तो मैं आपको बता दूं कि RAS MAINS का जो एग्जाम होता है उसमें पेपर बच्चों को साथ लाने के लिए नहीं दिया जाता है, वो पेपर डिस्क्रिप्टिव होता है। तो बच्चों से पेपर करने के बाद में आरपीएससी उस पेपर को रख लेती है, तो उसकी जांच की जाती है। तो ये बच्चों की समर्थी पर आधारित जो प्रश्न है वो हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो राजस्थान के जीके के बारे में हमने कर लिए। अब है भूगोल के बारे में, जो भारतीय भूगोल है, ज्योग्राफी है, उससे संबंधित जो प्रश्न आए हैं वह है भारत में वर्षा प्रणाली पर पर्वतीय प्रभाव की विवेचना कीजिए, यह दस नंबर का क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट है पेलियोजोइक युग पर चर्चा कीजिए, पेलियोजोइक युग पर चर्चा का दस नंबर का क्वेश्चन आया था। अगला क्वेश्चन है दरारी ज्वालामुखी क्या है, तो ये पाँच नंबर का क्वेश्चन है, ये दरारी ज्वालामुखी का क्वेश्चन आया था। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में उन्नीस सौ एक से दो हज़ार ग्यारह तक की जो जनसंख्या की प्रवृत्तियां हैं उसके बारे में पाँच नंबर का छोटा क्वेश्चन आया था। तो ये डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है, उनका आंसर पेपर में ही लिखना होता है। नेक्स्ट है छोटा नागपुर पठार का क्या महत्व है, छोटा नागपुर पठार का महत्व के बारे में पाँच नंबर का क्वेश्चन आया था। कोई पांच निर्माणकारी घटनाओं पर लिखिए, इसका पाँच नंबर का क्वेश्चन आया था। इस वीडियो की जो पीडीएफ है दोस्तों उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, तो वो पीडीएफ डाउनलोड करके अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, तो वीडियो को सभी दोस्तों के साथ आप शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट जो है नीति शास्त्र का है, तो नीति शास्त्र के जो क्वेश्चन आए थे वो देख लेते हैं। वह क्वेश्चन था दोस्तों रित क्या है, इसका वर्तमान में क्या उपयोग है, ये दो नंबर का क्वेश्चन आया था। अतिवाद के बारे में दो नंबर का क्वेश्चन आया था, तथा संवेगिक बुद्धि के बारे में दो नंबर का क्वेश्चन आया था। तो नीति शास्त्र में ये क्वेश्चन आ रहे थे दोस्तों। नेक्स्ट है गांधी जी ने अहिंसा को सर्वोपरि क्यों माना, इसका पांच नंबर का क्वेश्चन आया था। था गीता में द्वंद्व को हल करने की विधि का दो नंबर का क्वेश्चन आया था। था प्लेटो का जो न्याय सिद्धांत है, प्लेटो का न्याय सिद्धांत से संबंधित दो नंबर का क्वेश्चन है आरएस के पेपर में पूछा गया था, RAS MAINS का जो पेपर हुआ है उसमें पूछा गया था। अब देखते हैं दोस्तों विज्ञान के क्वेश्चन के बारे में। साइंस के भी क्वेश्चन आरएस में आते हैं, तो साइंस का जो पारी में पेपर था, तो साइंस के पेपर हमें डिस्कस करने जा रहे हैं। उसमें जो बच्चों ने हमें बताया स्मृति आधारित प्रश्न है, तो वो है एक क्वेश्चन आया था कि हीमोग्लोबिन के कार्य क्या है, दो नंबर का क्वेश्चन हीमोग्लोबिन के कार्य के बारे में आया था। नेक्स्ट जो है बहुलक क्या है, कोई दो जैविक बहुलक के उदाहरण बताइए। तो कोई भी दो जैविक बहुलक उनके उदाहरण बताइए। नेक्स्ट है खाद्य परिरक्षण क्या है, प्रमुख खाद्य परीक्षणों को समझाइए। ये दस नंबर का क्वेश्चन आया था, खाद्य परीक्षण का क्वेश्चन आया था। अगला है दोस्तों स्थायी तरंग व स्पेस तरंग में अंतर है, ये इसका दो नंबर का क्वेश्चन आया था। पीएच स्केल क्या है वह इसकी खोज किसने की, इसका भी दो नंबर का क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट है दांतों की बीमारी व पीएच स्केल का संबंध व इलाज, पाँच नंबर का क्वेश्चन ये आया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि उपार्जित प्रतिरक्षा प्रणाली क्या है, तो उपार्जित प्रतिरक्षा प्रणाली है, ये पाँच नंबर का क्वेश्चन आया था। तब प्रमुख पांच संक्रामक बीमारी व इसके कारण बताइए। तो प्रमुख पांच संक्रामक बीमारी बतानी थी तो उनके कारण बताने थे। पांच नंबर का क्वेश्चन एक बीमारी का एक नंबर का क्वेश्चन था। नेक्स्ट है दोस्तों दूध में सोडियम बाइकार्बोनेट डालने से इसके दही बनने की प्रक्रिया, दही जमने की प्रक्रिया पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये इसका पाँच नंबर का क्वेश्चन आया था। तो आपको विस्तृत से इसके बारे में जानकारी लिखनी थी। नेक्स्ट जो साइंस का क्वेश्चन आया था वह आया था दोस्तों एनालॉग व डिजिटल संकेतों में अंतर बताइए, यह दो नंबर का क्वेश्चन था। साबुन व अपमार्जक में अंतर बताइए, यह दो नंबर का क्वेश्चन था। दोस्तों हो सकता है हम पेपर आप तक पहुंचाने में देरी हो सकती है हमें, लेकिन हम जो जानकारी पहुंचा रहे हैं वह सही एवं सटीक जानकारी है, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। भाषा का परिवर्तन हो सकता है लेकिन प्रश्न सेम यही थे। नेक्स्ट है माइक्रोवेव तरंगें क्या है, इनका आरेख बनाइए, यह दो नंबर का क्वेश्चन था। था माइक्रोवेव ओवन किस प्रणाली पर कार्य करता है, ये पाँच नंबर का प्रश्न था। अब देखते हैं खेल समसामयिकी या करंट जीके से संबंधित भी प्रश्न RAS Mains के एग्जाम में आए थे, तो उसके बारे में देख लेते हैं। जो क्वेश्चन आए थे वह क्वेश्चन है हम चर्चा करते हैं। दोस्तों इसके अलावा यदि आपकी इच्छा हो आप हमें नीचे कमेंट करके बताएंगे तो 2016 में जो आरएस का पेपर हुआ था मेंस का, या उससे पहले जो भी आरएस के पेपर हुए थे वो भी हम आपको उपलब्ध करवाने का प्रयास करेंगे। यदि आप चाहें तो आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं, हम आपको 2016 का जो पुराने जो RAS Mains के पेपर हुए थे वो भी हम आपको उपलब्ध करवाने का प्रयास करेंगे। तो ये क्वेश्चन है हाल ही में सुर्खियों में रही अन्ना राजन मल्होत्रा कौन है, तो अन्ना राजन मल्होत्रा दो नंबर का क्वेश्चन था। ऑपरेशन एंड्रयू क्या है, इसका दो नंबर का क्वेश्चन आया था। था अपूर्वी चंदेला की उपलब्धियां के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था पाँच नंबर का। मानव ठक्कर की उपलब्धियों के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। इसके अलावा दोस्तों जो वशिष्ठ अवार्ड है उसके बारे में लिखना था, तो उसका दो नंबर का छोटा क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट है राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद में पद सोपान के बारे में पाँच नंबर का क्वेश्चन आया था, इसका विवरण आपको लिखना था। नेक्स्ट है जलवायु परिवर्तन सम्मेलनों में भारत का रुख, यह दस नंबर का क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों राजनीति विज्ञान से संबंधित जो क्वेश्चन आए थे, पॉलिटिकल साइंस से संबंधित RAS Mains में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आते हैं, तो वो क्वेश्चन हमें देखते हैं। तो ये क्वेश्चन पहला क्वेश्चन है राजनीति विज्ञान का, लोकायुक्त का क्षेत्र क्या होता है, कितना होता है, उसके बारे में जानकारी देनी थी। यह दो नंबर का क्वेश्चन था। सीवीसी का क्षेत्र क्या होता है, यह दो नंबर का क्वेश्चन था। लोक सेवा गारंटी एक्ट 2011, ये दस नंबर का पूरा बड़ा क्वेश्चन था, विस्तृत इसके बारे में 200 शब्दों में आपको लिखना था। अनुच्छेद 355 के बारे में बताइए, पांच नंबर का क्वेश्चन था। नेक्स्ट है उद्देश्य प्रस्ताव में स्वतंत्रता का संबंध बताइए, यह भी दोस्तों पांच नंबर का क्वेश्चन था। इसके अलावा और जो क्वेश्चन है वो देखते हैं। राज्यपाल की अध्यादेश की शक्तियों के बारे में दस नंबर का विस्तृत क्वेश्चन था। तो राज्यपाल के जो भी अध्यादेश की शक्तियां होती हैं उसके बारे में विस्तृत वर्णन आपको करना था। नेक्स्ट है परमादेश रिट व प्रतिषेध रिट के बारे में लिखना था, ये पांच नंबर का क्वेश्चन था, था। नेक्स्ट है जो संसद में जीरो आवर या शून्यकाल होता है उस शून्यकाल के बारे में आपको छोटी सी जानकारी लिखनी थी। यह दो नंबर का क्वेश्चन आपके बारे में था। जितनी बेस्ट जानकारी आप लिख पाते हैं उतना ही बेस्ट दोस्तों आपका पेपर होता है। कम शब्दों में अधिक बात कहना RAS mains paper क्वालिफाई करने का एक मूल मंत्र होता है। नेक्स्ट है दोस्तों ईयू व ब्रेग्जिट के रिश्तों का भारत पर क्या प्रभाव पड़े पड़ा है या क्या पड़ेगा, तो दस नंबर का ये क्वेश्चन था। नेक्स्ट है राजस्थान में क्षेत्रीय दल या राज्य दल की परिघटना के बारे में दस नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये दोस्तों प्रश्न जो राजनीति विज्ञान से संबंधित थे। अब देखते हैं योग से संबंधित। तो ये योग और कंप्यूटर अब की बार RAS main में जोड़ा गया था। तो योग के बारे में जो प्रश्न आए थे उसके बारे में देख लेते हैं। ये एक सूत्र था योग कर्मसु कौशलम, इसके बारे में लिखना था। तो ये दो नंबर का योग के बारे में क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट है व्यक्तित्व का भावमूलक दृष्टिकोण के बारे में दो नंबर का क्वेश्चन था। नेक्स्ट है मानसिक शांति व स्वास्थ्य उन्नति के उपाय के बारे में पांच नंबर का क्वेश्चन है आया था। तो ये जानकारी दोस्तों आपको जो पेपर में योग के बारे में आई थी, RAS mains के जो पेपर में आई थी। नेक्स्ट है लोक प्रशासन व अन्य जो क्वेश्चन आए थे उन क्वेश्चनों के बारे में हम चर्चा करते हैं। तो वह क्वेश्चन दोस्तों सामाजिक बुद्धि के बारे में दो नंबर का क्वेश्चन था। दो नंबर के बारे में सामाजिक बुद्धि के बारे में लिखना था। था टी ए टी परीक्षण, टी ए टी परीक्षण के बारे में दो नंबर का क्वेश्चन था। था गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत, ये दोस्तों पांच नंबर का क्वेश्चन है आया था। नेक्स्ट है साइमंड का अधिकार सिद्धांत, ये जो साइकोलॉजी संबंधित क्वेश्चन है, ये साइकोलॉजी संबंधित क्वेश्चन भी बहुत ही पूछे गए हैं। तो यदि आप RAS mains की तैयारी कर रहे हैं तो आपको साइकोलॉजी आपको अच्छे से क्लियर करनी होगी। साइमंड का अधिकार सिद्धांत, साइमंड के अधिकार सिद्धांत के बारे में दो नंबर का क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट देखते हैं अनुच्छेद 21 में वर्णित स्वतंत्रता के अधिकार का वर्णन करना था, विस्तृत वर्णन करना था। दस नंबर का क्वेश्चन ये आया था दोस्तों। नेक्स्ट है राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रक्रिया में जो कमियां है उस निर्वाचन प्रक्रिया की कमियों के बारे में बताना था। तो ये अपने सविवेक के आधार पर आपको कमियां लिखनी थी। ये पांच नंबर का क्वेश्चन है आया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रशासन में सचरित्रता बताने के उपाय किए गए हैं, उन उपायों के बारे में बताना था। तो 10 नंबर का क्वेश्चन था, पूरा विस्तृत में वर्णन आपको इसका करना था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह लोक प्रशासन के सामाजिक उत्तरदायित्व हैं, उनके बारे में लिखना था। तब प्रशासन की नवशास्त्रीय जो विचारधारा है, नवशास्त्रीय विचारधारा के बारे में आपको लिखना था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है न्यायपालिका की सक्रियता बनाम संसद के बारे में 10 नंबर का क्वेश्चन था। अगला जो क्वेश्चन है वह है हेनरी फेयोल के प्रबंधन सिद्धांत के बारे में क्वेश्चन था। 5 नंबर का ये क्वेश्चन है हेनरी फेयोल के प्रबंधन सिद्धांत के बारे में था। यदि दोस्तों आपने हमारा जो पहला 25 तारीख का जो पहली पारी में पेपर हुआ है वो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या हमारे चैनल पेज पर आप जाकर देख सकते हैं। जो चौथी पारी में 26 तारीख को शाम को हुआ था उसका वीडियो भी हम जल्दी लेकर आपके लिए आएंगे, तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब एवं शेयर जरूर कर दें। नेक्स्ट है दक्षिणी पूर्वी एशिया में भारत चीन संबंधों पर डीएसए का रुख, ये 5 नंबर का क्वेश्चन था। नेक्स्ट है सूचना का अधिकार 2005 के बारे में आपको लिखना था, ये 5 नंबर का क्वेश्चन था। सूचना के अधिकार में तीसरा पक्ष किसे कहते हैं, यह 2 नंबर का क्वेश्चन था। तो सूचना के अधिकार में तीसरा पक्ष है उसके बारे में जानकारी आपको देनी थी। अब देखते हैं विधि एवं अन्य क्वेश्चन, जो विधि के बारे में अन्य जो क्वेश्चन आए थे उनके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो देखते हैं दोस्तों भू राजस्व अधिनियम, तो भू राजस्व अधिनियम के बारे में 1956 जो में बना था भू राजस्व अधिनियम 1956 के बारे में क्वेश्चन आया था, उसके बारे में आपको वर्णन करना था। नेक्स्ट है काश्तकार कानून के अनुसार कृषक की परिभाषा क्या है, उस परिभाषा के बारे में लिखना था। ये 5 नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट है दोस्तों घरेलू हिंसा कानून 2005 में आवेदन किस प्रकार करना है, किस प्रकार आवेदन करना है या उसका पक्षकार बनने के लिए क्या क्या रूल फॉलो करने हैं उनके बारे में आपको पूरी जानकारी लिखनी थी। तो ये प्रश्न आया था। नेक्स्ट है संविधान की प्रस्तावना में न्याय की अवधारणा, तो संविधान की प्रस्तावना में जो न्याय की अवधारणा है उसके बारे में पूरा वर्णन करना था। तो ये 10 नंबर का क्वेश्चन आपको पूछा गया था RAS MAINS की एग्जाम में। तो ये थे दोस्तों हमारी जो 25 तारीख को शाम को हुआ था, 26 तारीख को सुबह की पारी में जो पेपर हुआ था उस पेपर के जितने भी क्वेश्चन है वो सारे क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आए हैं। इसके अलावा जो 25 तारीख को फर्स्ट पारी में पेपर हुआ था उसका वीडियो बनाकर हमने डाल दिया है, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वहाँ से आप हमारा जो 25 तारीख की फर्स्ट पारी का आपने नहीं देखा है तो वो भी देख सकते हैं। तो 26 तारीख को जो चौथी पारी में पेपर हुआ था उसका वीडियो भी हम जल्दी ही आपके लिए लेकर आएंगे, तो वो भी आप हमारे चैनल से जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे उसका वीडियो डालते ही उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इसके अलावा दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि हम RAS MAINS के जो पहले के पेपर हैं वो भी हम आपको उपलब्ध करवाएं तो आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, हम आपके लिए वह भी उपलब्ध करवाएंगे। आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए इस प्रकार के लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान बना हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी जो आरएस एग्जाम के बारे में जानकारी है वो आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।